नमस्कार दोस्तों, 16 मार्च 2022 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। पाँच आर्टिकल्स मैं यहाँ पे आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। उसके अलावा एक और आर्टिकल है, उसको मैं एक अलग से वीडियो में डिस्कस करूँगा। यहाँ कौन से पाँच आर्टिकल डिस्कस होने वाले हैं? तो पहला है Pakistan Neutrality तालिबान वरी। यहाँ पे एक अलग प्रकार का ही व्यू पॉइंट दिखाया गया है। देखिए, इंडिया का ये जो यूक्रेन रशिया वॉर के ऊपर स्टैंड है, इसको बताया जा रहा है न्यूट्रल। ना हम वेस्ट को पूरी तरीके से सपोर्ट कर रहे हैं, ना हम रशिया को पूरी तरीके से सपोर्ट कर रहे हैं। हम एक न्यूट्रल स्टांस लेके बैठे हैं, रशिया के अगेंस्ट कुछ नहीं बोल रहे और ना ही रशिया को फेवर कर रहे हैं। अब कुछ ऐसा ही स्टांस यहाँ पे पाकिस्तान दिखाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन हुआ यह है कि रिसेंटली पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जो है इमरान खान साहब, ये चले गए रसिया, रूस में, मॉस्को में। तो कुछ हद तक यहाँ पे पाकिस्तान को ऐसा देखा जा रहा है इंटरनेशनल एरेना पे कि ये मॉस्को के साथ दोस्ती सी बना रहे हैं, व्लादिमीर पुतिन के साथ दोस्ती सी बना रहे हैं, और इसके चलते ये एंटी वेस्ट नजर आ रहे हैं। अब चूँकि ये एंटी वेस्ट नजर आ रहे हैं तो इस समय पे पाकिस्तान स्पॉन्सर करता है अफगानिस्तान के तालिबान रिजीम को। अफगानिस्तान के तालिबान रिजीम को अगर वेस्ट के थ्रू कोई कंट्री जल्दी रिकॉग्निशन दिला सकती है तो वो मानी जाती है पाकिस्तान। और पाकिस्तान खुद यहाँ पे रशिया यूक्रेन वॉर को लेके वेस्ट के फेवर में नजर नहीं आ रहा, रशिया के फेवर में नजर आ रहा है। तो इस रिस्पेक्ट में पाकिस्तान की न्यूट्रलिटी के ऊपर सवाल उठाया जा रहा है और पाकिस्तान के इस स्टैंड से आगे आने वाले समय में अफगानिस्तान के लोगों को और तालिबान को क्या परेशानी हो सकती है, इसके बारे में एक व्यू पॉइंट दिया हुआ है। इस व्यू पॉइंट को देखेंगे, थोड़ा अलग है but it's worth having a look. फिर अगला आर्टिकल है हैप्पीमैन जैकब साहब का, miss firing and its trail of poor strategic stability. ये जो एक्सीडेंटल फायरिंग हुई है इंडियन मिसाइल की पाकिस्तान के अंदर, इसके लिए क्या लीगल मैकेनिज्म्स अवेलेबल हैं, कैसे इंडिया और पाकिस्तान दोनों ने मैच्योर रिस्पॉन्स दिखाया, लेकिन इस प्रकार की सिचुएशंस कुछ स्पेसिफिक कैलकुलस के अंदर कितनी खतरनाक हो सकती हैं, एक अगली टर्न ले सकती हैं, इन सब चीजों के बारे में एक व्यू पॉइंट इस पर्टिकुलर वीडियो में दिखा हुआ है। इस व्यू पॉइंट को हम लोग यहाँ समझने की कोशिश करेंगे। फिर यहाँ पे इसको कंपेयर किया गया है सोवियत कोल्ड वॉर के एरा से। कोल्ड वॉर के एरा में एक तरफ यूएस था, दूसरी तरफ यूएसएसआर था। इन दोनों के बीच में कुछ ऑनेस्ट मैकेनिज्म्स बने हुए थे, ठीक है ना, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स बने हुए थे। इस प्रकार के मेजर्स इंडिया पाकिस्तान के बीच में मिसिंग है, जो कि एक कह सकते हैं कि क्राइसिस सिचुएशन में एक्सेकरबेट हो सकते हैं। तो इस पर्टिकुलर व्यू पॉइंट को देखेंगे। फिर Indian Diplomacy में भरतनाट्यम, बेसिकली यहाँ पे बात की गई है ज्योतिंद्र नाथ दीक्षित साहब की। दीक्षित साहब फॉरेन सेक्रेटरी बने थे 1 दिसंबर 1991 को। उनके नीचे काम किया था राकेश सूद साहब ने। राकेश सूद साहब इस आर्टिकल को लिख रहे हैं। अभी के लिए राकेश सूद साहब फॉर्मर डिप्लोमेट है, डिस्टिंग्विश्ड फेलो हैं ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन में, ये भी इंडिया की फॉरेन सर्विसेज में इन्वॉल्व रह चुके हैं। तो राकेश दीक्षित साहब ये बता रहे हैं कि ज्योतिंद्र नाथ दीक्षित जी Indian Diplomacy में भरतनाट्यम करते नजर आए थे। यहाँ पे बेसिकली भरतनाट्यम डांस फॉर्म की बात नहीं हो रही, यहाँ बात ये हो रही है कि जब भी आप फॉरेन पॉलिसी में इन्वॉल्व होते हो तो आपको अलग-अलग रूप लेने पड़ते हैं अपनी रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से, अपनी कंडीशन और जरूरतों के हिसाब से। तो वो कौन से अलग-अलग रूप लिए गए थे और इस समय पे यूक्रेन वॉर में वो अलग-अलग रूप इंडिया क्यों नहीं ले पा रहा है, इसके बारे में यहाँ पे बात की गई है, इसको देखेंगे।
फिर इन्फ्लेशन से रिलेटेड डाटा मैंने कल या परसों की वीडियो में आपके साथ कवर किया था, उसी इन्फ्लेशन से रिलेटेड डाटा जो निकल के आया फरवरी महीने का, उसी के बारे में ये आर्टिकल है, तो इस आर्टिकल को भी एक बार देख लेंगे। और क्रिकेट में इंडिया की व्हाइट शीन, इंडिया चौथे नंबर पे आ गया है आईसीसी टेस्ट चैंपियनशिप की रैंकिंग्स में, श्रीलंका को 2-0 से हमने टेस्ट सीरीज हरा दी है। तो एक बार इस पर्टिकुलर आर्टिकल को देख लेंगे। तो टोटल पाँच आर्टिकल्स हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। ओके, सबसे पहले किससे शुरुआत की जाए तो भाई चलिए छोटे आर्टिकल से पहले शुरुआत करते हैं। छोटे आर्टिकल से शुरुआत करेंगे तो जल्दी खत्म हो जाएंगे दो शुरू के articles. Pakistan neutrality Taliban worry, sorry ये छोटा आर्टिकल नहीं, ये है छोटा article. White sheen, India can breathe easy on moving to fourth place in ICC test championship table. तो भैया इंडिया की जो स्टैगरिंग डोमिनेंस चल रही है क्रिकेट में, घर में, घर में मतलब इंडिया जब इंडिया के अंदर खेलती है तब इनका ओवरऑल जो विनिंग रिकॉर्ड है तगड़ा है। श्रीलंका को रिसेंटली 3-0 से क्वीन स्वीप किया इंडिया ने, और अभी के लिए दोनों टेस्ट मैचों में श्रीलंका को बुरी तरीके से हरा दिया है। तीन दिन में ही टेस्ट मैच यहाँ पे खत्म हो गया। तो उससे पता चल रहा है कि क्रिकेटिंग क्वालिटी इंडिया की श्रीलंका से कितनी ज्यादा है। तो मतलब थोड़ी बहुत इंडिया की तारीफ की गई है। प्लस इससे पहले हम इंडिया के अंदर किसी फॉरेन कंट्री के अगेंस्ट टेस्ट सीरीज कब हारे थे, तो 2012 में जब एलिस्टर कुक की कैप्टेंसी के अंदर इंग्लैंड की टीम इंडिया में आई थी, तब हम 2-1 से टेस्ट सीरीज हारे थे इंडिया के अंदर। नहीं तो हम लगातार टेस्ट सीरीज तब से जीत रहे हैं, नहीं हारे हैं। लास्ट टाइम हम हारे थे 2012 में। तो मतलब India is a tough opponent in the backyard. हमें टेस्ट मैचेस में इंडिया के अंदर हरा पाना काफी मुश्किल है। प्लस यहाँ पे लीडरशिप ट्रांजिशन की बात की जा रही है। विराट कोहली को हटा के रोहित शर्मा को यहाँ पे कैप्टन बनाया गया। शुरुआत में कुछ इश्यूज उठ रहे थे, अब वो टसल सॉल्व होता नजर आ रहा है। दो प्लेयर्स जो कि अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दे पा रहे थे, एक तो जिनको मॉडर्न डे राहुल द्रविड़ समझा जाता है चेतेश्वर पुजारा और अजिंक्य रहाणे, तो अभी के लिए इनको टीम से हटाया गया है। हनुमा विहारी और श्रेयस अय्यर को लेके आया गया और ये काफी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। वही बात है कि यंग ब्लड प्रिवेल होना चाहिए, यंग ब्लड को मौका मिलना चाहिए, तो यहाँ पे हनुमा विहारी और श्रेयस अय्यर को मौका मिला और कहीं ना कहीं इन लोगों ने अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे देके दिखाई है। साउथ अफ्रीका के अंदर जब टेस्ट मैचेस हम हारे थे उस समय पे चेतेश्वर पुजारा, अजिंक्य रहाणे, इन सब प्लेयर्स की जो परफॉर्मेंस थी वो उस लेवल की नहीं थी, तो इसीलिए यहाँ पे इनको रिप्लेस किया गया और रिप्लेसमेंट में जो प्लेयर्स आए उन्होंने काफी अच्छा परफॉर्म किया। फॉर एग्जाम्पल अगर आप श्रेयस अय्यर की बात करो तो बेंगलोर के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में उन्होंने बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी। एम चिन्नास्वामी स्टेडियम की जो पिच है वो इतनी आसान नहीं है खेलने में। कुछ हद तक इनकी इस इनिंग्स को सुनील गावस्कर के 96 रन से कंपेयर किया जा रहा था, जो कि पाकिस्तान के अगेंस्ट एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में उन्नीस सौ सत्तासी में बनाए थे सुनील गावस्कर ने। श्रेयस अय्यर ने 92 और 67 बनाए। रविंद्र जडेजा ने मोहाली के टेस्ट मैच में 175 बनाए थे, 9 टेस्ट विकेट लिए थे। ऋषभ पंत, जसप्रीत बुमराह, आर अश्विन, इन सब लोगों ने जबरदस्त यहाँ पे परफॉर्मेंस दी। श्रीलंका के कैप्टन डिमुथ करुणारत्ने ने एक सेंचुरी जरूर मारी, but that was not enough to make Sri Lanka win और इवन ड्रॉ द मैच. बहुत बुरी तरीके से हारे हैं ये लोग। तो इंडिया में तो इंडिया की परफॉर्मेंस अच्छी है, इंडिया के बाहर जब बांग्लादेश का टूर खत्म होगा तब देखते हैं कैसी परफॉर्मेंस रहती है। और पिछले साल अगर आप याद हो तो कोरोना के पेंडेमिक के चलते और आईपीएल शुरू होने के चलते जो आखिरी टेस्ट मैच था इंडिया वर्सेस इंग्लैंड का, इंग्लैंड के अंदर, वो रद्द हो गया था। रद्द क्या हो गया था? पोस्टपोन हो गया था। तो वो एक टेस्ट मैच इंग्लैंड के साथ बना बचा हुआ है। मोस्ट प्रोबेबली इंडियन प्लेयर्स इस टेस्ट मैच को खेलने इंग्लैंड जाएंगे। Let's see इस टेस्ट मैच का क्या आउटकम निकल के आता है। तो ओवरऑल टेस्ट मैचेस में इंडियन टीम की परफॉर्मेंस अच्छी चल रही है, इसके बारे में एक दो चीजें इस आर्टिकल में बताई गई हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं growing power pressures, price pressure sorry. Policy makers need to tame inflation और risk it undermining the growth they seek to support. देखिए, बेंचमार्क्स रेपो रेट, आपका जो प्राइस इंडेक्स है, जो रेपो रेट है वो ज्यादा है या कम है, इस बात पे कहीं ना कहीं आप इन्फ्लेशन को कंट्रोल करते हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने अपना repo rate, benchmark price index rate या फिर जो लेंडिंग रेट है उसको बढ़ा रखा है, तो शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक के पास पैसे महंगे जाएंगे, वो कस्टमर्स के पास पैसे महंगे घुमाएंगे, कस्टमर्स कम लोन लेंगे, इकोनॉमी में पैसे का फ्लो घटेगा, पैसे का फ्लो घटेगा तो इन्फ्लेशन घटेगा। वहीं पे अगर आप इंटरेस्ट रेट कम कर देते हो तो कम हो जाएगा लोन के रेट, लोग ज्यादा पैसा उधार पे उठाएंगे, लोग ज्यादा पैसा उधार पे उठाएंगे, मार्केट में पैसे का फ्लो बढ़ेगा, मार्केट में पैसे का फ्लो बढ़ेगा तो महंगाई बढ़ेगी। अब महंगाई ऑलरेडी बढ़ रही है। हमारा इस समय पे आरबीआई का जो मॉनेटरी पॉलिसी स्टांस है वो है अकोमोडेटिव मॉनेटरी पॉलिसी स्टांस। मतलब आरबीआई और भारत सरकार चाहती है कि इंडियन इकोनॉमी में पैसे फ्लो करें, पैसे फ्लो करें तो बिजनेसेस आगे बढ़ें, एक पुश मिले ग्रोथ को। लेकिन हमेशा एक बात हमें पता होना चाहिए कि ग्रोथ को पुश एक समय के बाद मिलना मुश्किल तब हो जाएगा जब महंगाई ज्यादा है। अगर महंगाई ज्यादा है, आप एक लिमिट से ज्यादा ग्रोथ को पुश नहीं दे सकते। फॉर एग्जाम्पल आप समझिए, मार्केट में कोई इन्वेस्टर इन्वेस्ट करके कोई बिजनेस खोलना चाह रहा है, मान लो वो रेस्टोरेंट खोलना चाह रहा है, कोई बार्बर की शॉप खोलना चाह रहा है, कोई छोटी मोटी इंडस्ट्री खोलना चाह रहा है पापड़ बनाने की या कोई मशीन बनाने की, तो इस प्रकार के इन्वेस्टर्स मार्केट में पैसा खत्म करेंगे और साल के एंड में प्रॉफिट कमाएंगे। अब जब मार्केट में पैसा खत्म करते हैं तो लोन उठाते हैं, तो लोन का खर्चा हो गया, फिर वो लोग एस्टिमेट करता है एंटरप्रेन्योर की कितनी सेल होगी, कितना पैसा आएगा। अब इन सब चीजों के बीच में अगर इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा है, मान लीजिए 8 से 10% है, तो वो इन्वेस्टर कभी भी अपना पैसा नहीं लगाएगा। क्योंकि इन्वेस्टर शुरुआत में बहुत छोटे मार्जिन पे काम करते हैं, उनके मार्जिन बहुत कम होते हैं, प्रॉफिट का जो विंडो होता है वो बहुत कम होता है। और अगर महंगाई एक लिमिट से ज्यादा है तो मान लो इन्वेस्टर ने एक साल में 5% का प्रॉफिट कमा लिया और महंगाई 8 से 10% चल रही है, तो इफेक्टिवली तो माइनस तीन से माइनस पांच परसेंट के लॉस में रहेगा वो। इसीलिए यहां पे ओवरऑल एक लिमिट से ज्यादा इन्फ्लेशन इकोनॉमी के लिए अच्छा नहीं बताया जाता है।
पॉइंट समझ पा रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूं आपको? एक लिमिट से ज्यादा इन्फ्लेशन इकोनॉमी के लिए इसीलिए नहीं अच्छा बताया जाता है। अब अकोमोडेटिव मॉनेटरी पॉलिसी स्टैंड के थ्रू आरबीआई और भारत सरकार ये इंश्योर कर रही है कि हमारी इकोनॉमी में पैसा घूमता रहे, लेकिन उससे हो यह रहा है कि महंगाई बढ़ रही है। अगर आप फरवरी का इन्फ्लेशन डाटा देखेंगे तो 6.07% पे है महंगाई। जनवरी और फरवरी दोनों में जो महंगाई रही है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स वो 6% से ज्यादा आया है। तो हमारा जो प्राइस मतलब इन्फ्लेशन का जो बैंड है ना 2 से 6% का, ये ब्रीच हो चुका है। फरवरी का अगर headline wholesale price index inflation अगर आप देखोगे तो वो पहुंच चुका है 13.11% पे। मतलब रिटेल इन्फ्लेशन और होलसेल इन्फ्लेशन दोनों ही जबरदस्त तरीके से ऊपर चल रहा है। अगर फूड प्राइस इंडेक्स की बात की जाए, खाने पीने में इन्फ्लेशन की बात की जाए, तो वो फरवरी के महीने में पहुंच गया 5.85%। और जो गांव वगैरह के हाउस होल्ड्स हैं उनको सबसे ज्यादा नुकसान देखने को मिल रहा है। जो consumer food price index for rural इलाका है वो पहुंच चुका है 5.87% पे, जनवरी के लेवल से ये 69 बेसिस पॉइंट मतलब 60.69% ज्यादा है। कब? फरवरी में। जो की प्रोटीन सोर्स होते हैं मीट के, फिश के, इनका इन्फ्लेशन फरवरी में 200 बेसिस पॉइंट्स बढ़ा है, मतलब 2% बढ़ा है। कितने पे पहुंच गया? 7.45% पे। न्यूट्रिएंट रिच वेजिटेबल्स की बात की जाए तो इनका इन्फ्लेशन भी बढ़ा है, फरवरी में 6.13% पे चल रहे हैं। तो इसका क्या मतलब है? इसका एक सिंपल मतलब यहां पे निकल के आ रहा है कि भाई रिटेल इन्फ्लेशन, चाहे वो फूड प्राइस, देखिए रिटेल इन्फ्लेशन होता है सीपीआई इन्फ्लेशन, दो चीज होती है, CPI, WPI, consumer price index, wholesale price index. CPI को आप रिटेल इन्फ्लेशन बोलते हो, तो सीपीआई भी ज्यादा चल रहा है 6% से ऊपर और होलसेल प्राइस इंडेक्स भी ज्यादा चल रहा है 13% से ऊपर। अब इस सीपीआई के अंदर जो खाने पीने का इंडेक्स है, कंज्यूमर फूड प्राइस इंडेक्स, वो भी यहाँ पे ज्यादा चल रहा है, वो मैंने आपको अभी ऊपर फिगर्स बता दिए। और रूरल इलाके के लिए तो खासा कर वो ज्यादा है। स्पेसिफिक हेड्स की बात की जाए तो ऑयल्स और फैट, ये ऑयल और फैट बहुत जरूरी है भाई। आपके घर में अगर कोई भी सब्जी बनती है थोड़ा तेल तो उसमें पड़ता ही होगा ना, तो ऑयल का कंजम्पशन कुकिंग के लिए हर घर में होता है, ऑलमोस्ट हर घर में। आप चाहे ऑलिव ऑयल इस्तेमाल करो, चाहे कोकोनट ऑयल इस्तेमाल करो, चाहे कच्ची घानी का तेल इस्तेमाल करो, चाहे सनफ्लावर इस्तेमाल करो, चाहे मस्टर्ड ऑयल, कुछ भी इस्तेमाल करो, तेल तो आपके घर में यूज होता ही है। अब ऑयल में इन्फ्लेशन 220 बेसिस पॉइंट कम हो गया, मतलब 2.2% कम हो गया। मतलब फरवरी में ऑयल्स में इन्फ्लेशन था 16.44%, कम होने के बाद इतना है और ये आगे बढ़ने वाला है। क्योंकि हम लोग बहुत बड़ी तादाद सनफ्लावर ऑयल की इंपोर्ट करते हैं यूक्रेन से, और यूक्रेन में चल रही है जंग, तो जंग के चलते वो मोस्ट प्रोबेबली ऑयल एक्सपोर्ट नहीं कर पाएंगे, तो इंडिया के अंदर सनफ्लावर ऑयल का इंपोर्ट यूक्रेन से कम हो जाएगा, दाम और बढ़ सकते हैं आगे आने वाले समय में तेल के इंडिया में। और हर आप कह लीजिए सेक्टर में प्राइस गेन हो रहे हैं, चाहे क्लोथिंग हो, फुटवेयर हो, फ्यूल हो, लाइट हो, ट्रांसपोर्ट हो, कम्युनिकेशन हो, सब में इन्फ्लेशन 8% से ऊपर चल रहा है, टॉलरेंस लेवल से ऊपर चल रहा है।
प्लस अब फ्यूल के दाम भी बवाल मचाने वाले हैं। पेट्रोल डीजल के दामों में अभी भी ये जो यूक्रेन वॉर है इसका इंपैक्ट नहीं आया है। इंटरनेशनल ऑयल प्राइस सर्जेस हुई हैं, आपको पता है पर बैरल ऑफ ऑयल 140 डॉलर पे पहुंच चुका है। इंडिया के बजट में 75 डॉलर हमने एक्सपेक्ट किया था, दिसंबर में रेट ऑलरेडी 94 डॉलर्स पे चल रहे हैं, तो ये और बढ़ गए हैं। अब ऑब्वियस सी बात है जो इंटरनेशनल इंक्रीज हुआ है क्रूड ऑयल में, ये इंडिया के दामों में भी दिखेगा। अब सरकार तो है ना पूरा का पूरा अपने ऊपर ले लेगी, लोगों को भाई देना पड़ेगा जब। अगर ये पूरा का पूरा क्रूड ऑयल के जो इंक्रीजेस हैं पर बैरल के इंक्रीजेस, ये कस्टमर्स की पॉकेट से निकलने लगे तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी कि पेट्रोल डीजल डेढ़ सौ रुपए प्रति लीटर बिकने लगे। रूपी को भी नुकसान हो रहा है। जब से यूक्रेन क्राइसिस शुरू हुई है, यूक्रेन रशिया वॉर, जो रूपी है वो ढाई परसेंट अपनी वैल्यू में गिर चुका है, डेप्रिशिएट कर चुका है। तो इससे होगा क्या? इससे होगा ये कि हमारे एक्सपोर्ट जरूर कॉम्पिटिटिव हो जाएंगे, लेकिन जो हमारे इंपोर्ट है वो महंगे हो जाएंगे। और आपको पता होना चाहिए कि ज्यादातर हम क्रूड ऑयल ही इंपोर्ट करते हैं, तो क्रूड ऑयल और महंगा होके हमें इंडिया के अंदर नजर आएगा, क्योंकि इंडियंस तो रुपी में डीलिंग करते हैं ना, हम तो रुपी में ही डीलिंग करेंगे इरिस्पेक्टिव ऑफ the fact कि डॉलर में उसकी वैल्यू क्या है। और हमें अगर पेट्रोल की वैल्यू 140 से 145 होती नजर आएगी तो हमें उसका ऑब्वियस सी बात है इफेक्ट दिखेगा। अभी 107 108 पेट्रोल चल रहा है मुंबई में, ठीक है, वही ज्यादा लग रहा है। वो अगर 140 150 पहुंच गया तो भगवान ही मालिक है, फिर तो बसों पे ही चलो, स्कूटी चलानी मुश्किल हो जाएगी। तो आम आदमी के सामने इस प्रकार की बहुत सी प्रॉब्लम्स नजर आ रही हैं। ठीक है भाई, मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स में भी इन्फ्लेशन बढ़ा है, आप कह सकते हो 9.84% इन्फ्लेशन मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स में बढ़ा है, जिससे कंज्यूमर्स को प्रॉब्लम होती नजर आ रही है। आरबीआई के डेप्यूटी गवर्नर साहब माइकल डी पात्रा ने पिछले हफ्ते बोला कि भाई सरकार को अब टैक्सेस कट करने पड़ेंगे फ्यूल्स के ऊपर। अगर पेट्रोल डीजल के दाम कम करने हैं, इन्फ्लेशन कम करने हैं, तो कोई ऑप्शन नहीं है, केंद्र की सरकार और राज्य की सरकार दोनों को टैक्सेस कम करने पड़ेंगे। अब इलेक्शंस पूरे हो चुके हैं, तो यहां पे एक अंदाज ये लगाया जा रहा है कि टैक्सेस बढ़ा दिए जाएंगे। हालांकि टैक्सेस बढ़ाना अब बहुत मुश्किल हो जाएगा, ऑलरेडी इंटरनेशनली तेल के दाम बढ़ रहे हैं, तो सरकार के पास एक ही ऑप्शन बचा है, या तो वो टैक्सेस को कम कर दे, बढ़ाना तो ऑप्शन नहीं, क्योंकि बढ़ा देंगे तो लोग त्राही त्राही करने लगेंगे। तो ओवरऑल ये चल रहा है। इन्फ्लेशन को टेम करना, इस पूरे आर्टिकल का सार क्या है, इस पूरी न्यूज का सार क्या है? इन्फ्लेशन को टेम करना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि अगर इन्फ्लेशन एक लिमिट से ज्यादा बढ़ गया तो ये जो एकोमोडेटिव मॉनेटरी पॉलिसी स्टैंस आपने ग्रोथ को बढ़ाने के लिए रखा है, ये उल्टा इन्फ्लेशन बढ़ाने लगेगा, ग्रोथ कम होने लगेगी। क्योंकि महंगाई एक लिमिट से ज्यादा है तो ग्रोथ नहीं होगी, क्योंकि ज्यादा महंगाई के अंदर लोग अपनी जेब का पैसा जल्दी बाहर नहीं निकालते। ठीक है भाई, चलिए अगले आर्टिकल की तरफ चलते हैं। Pakistan neutrality, Taliban worry. The Afghan Taliban will be affected by Imran Khan diplomatic manoeuvres in Ukraine minefield. क्या बताया जा रहा है? पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी को यहां पे न्यूट्रल बताया जा रहा है। कौन बोल रहा है ये? पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब बोल रहे हैं। लेकिन ये एक्चुअली में न्यूट्रल नहीं है और इसका एक गंदा इंपैक्ट पड़ने वाला है अफगानिस्तान के ऊपर, काबुल के ऊपर।
अब इसके तीन चार फैसेट्स हैं। जब से ये रशिया यूक्रेन का युद्ध शुरू हुआ है तब से ओवरऑल ग्लोबल फोकस अफगानिस्तान की तरफ से हट गया। पहले लोगों का फोकस था कि भाई अफगानिस्तान में भुखमरी है, गरीबी है, वहां पे लोगों के पास खाने पीने का पैसा नहीं है, फाइनेंशियल बैंक्रप्सी है, उनकी इकोनॉमी को सपोर्ट की जरूरत है, लोग उनके बारे में सोच रहे थे। जैसे ही यूक्रेन युद्ध छोड़ा, अफगानिस्तान के बारे में लोग लिटरली भूल चुके हैं। अफगानिस्तान के बारे में याद किसको, जो कि इस समय अफगानिस्तान में है, जो कि भुखमरी गरीबी झेल रहा है। अब इस बीच में पाकिस्तान चूंकि अफगानिस्तान की तालिबान सरकार को सपोर्ट करता था, पाकिस्तान की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती थी यहां पे अफगानिस्तान को बचाना, तालिबान को बचाना, ठीक है। लेकिन ओवरऑल अगर आप देखो तो Pakistan first of all Afghanistan में कौन राज करेगा, कौन अफगानिस्तान में गद्दी पर बैठेगा, इसमें पाकिस्तान का इंटरफेरेंस बहुत ज्यादा है। जब से ये ओवरऑल यूएस का इन्वॉल्वमेंट हुआ है, यूएस ने 20 साल लंबी जंग लड़ी है, कहां पे? अफगानिस्तान के अंदर। कहीं ना कहीं पाकिस्तान के सपोर्ट के चलते ही तालिबान थ्राइव कर पाया। आज की डेट में तालिबान जो जीता है उसके लिए बहुत हद तक पाकिस्तान रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है भाई। इसलिए पाकिस्तान अपना हक समझता है कि भाई अफगानिस्तान के अंदर जो भी सरकार बने उसमें पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा से हो। लेकिन यहां प्रॉब्लम यह है कि यूक्रेन क्राइसिस को लेके पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर पूरी तरीके से न्यूट्रल नजर नहीं आ रहे हैं। यूक्रेन क्राइसिस को लेके दो गुट बन चुके हैं, एक वेस्टर्न ग्रुप, एक रशिया। अब पाकिस्तान यहां पे रशिया के फेवर में या वेस्ट के फेवर में? कुछ दिन पहले रशिया जाते नजर आए थे इमरान खान जी, रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन से मिलते नजर आए थे। और रिसेंटली ऐसी कुछ एक्टिविटीज की हैं इमरान खान साहब ने जिससे वेस्टर्न ब्लॉक को ऐसा लग रहा है कि यार ये जो पाकिस्तान का प्रधानमंत्री है इमरान खान, ये तो भाई मॉस्को को सपोर्ट कर रहा है। हालांकि इमरान खान ने साफ साफ बोला है कि भाई हम मॉस्को को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं इस यूक्रेन वॉर में, हम न्यूट्रल हैं। लेकिन तीन घंटे जो लंबी मीटिंग हुई थी इमरान खान की व्लादिमीर पुतिन के साथ, इससे सबको यह लगा कि नहीं भाई इस्लामाबाद तो रशिया के मिलिट्री एक्शन को सपोर्ट कर रहा है। अब इससे हो क्या रहा है? हो यह रहा है कि पाकिस्तान और वेस्टर्न कंट्रीज के बीच में जो डिस्ट्रस्ट है, जो नफरत है, वो बढ़ रही है। और इस नफरत के बढ़ने के चलते पाकिस्तान के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा अफगानिस्तान की तालिबान सरकार को वेस्टर्न कंट्रीज का रिकमेंडेशन दिलाना, वेस्टर्न कंट्रीज का रिकॉग्निशन दिलाना। क्योंकि आगे आने वाले समय में अगर इंटरनेशनली तालिबान को रिकॉग्निशन चाहिए तो वेस्टर्न कंट्रीज का रिकॉग्निशन मिलना चाहिए, और उसके लिए पाकिस्तान को एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करना है। और पाकिस्तान यहां पे एंटी वेस्टर्न स्फीयर में नजर आ रहा है, रशिया को सपोर्ट करता हुआ नजर आ रहा है। अफगानिस्तान के हालात भी कुछ यूक्रेन से बहुत बेहतर नहीं है। फूड की कमी है, मेडिकल सप्लाईज की कमी है, कैश की कमी है। ऑलमोस्ट अफगान इकोनॉमी कोलैप्स कर रही है। अफगान एसेट सात बिलियन डॉलर्स के आधे तो यूएस ने अपने पास ही यहां पे रख लिए हैं, ठीक है।
अफगानिस्तान के बहुत सारे रिफ्यूजीज इस समय पाकिस्तान में। अगर देखा जाए तो पाकिस्तान इस समय लगभग 15 लाख अफगानियों को होस्ट करता है। अगस्त 2021 जब से तालिबान ताकत में आया तब से 3 लाख अफगान छोड़ के पाकिस्तान के अंदर भाग चुके हैं। अब पाकिस्तान की खुद के हालात इतने अच्छे नहीं कि वो इतने सारे लोगों को अपने यहाँ पे जगह दे पाए। जी हाँ, पाकिस्तान की इकोनॉमी इतनी स्ट्रांग नहीं है कि इतने सारे अफगानिस्तान के लोग पाकिस्तान के अंदर सर्वाइव कर जाएं। खुद पाकिस्तान के अंदर एक करेंसी क्राइसिस चल रही है और अफगानिस्तान की हालत इतनी बुरी है कि वो इन 15 लाख और 3 लाख 18 लाख लोगों को वापस ले नहीं सकता। तो ये लोग कहीं ना कहीं पाकिस्तान के अंदर ही रहने वाले हैं। अब एक ऑप्शन तो ये था कि पाकिस्तान कुछ अफगानियों को रख दे और कुछ आप कह लो अफगानियों को यूरोपियन कंट्रीज में भेज दे, यूरोपियन कंट्रीज में असाइलम मिल जाए इन अफगानिस को, अफगानिस्तान के लोगों को, लेकिन वो भी पॉसिबल नहीं है। उसकी एक वजह यह बताई जा रही है, जब से ये यूक्रेन क्राइसिस आई है, यूक्रेन के बहुत सारे नागरिक निकल के आसपास की यूरोपियन कंट्रीज में जा रहे हैं। तो चूंकि यूरोप की कंट्रीज के खुद के स्ट्रेटेजिक रिसोर्सेज लिमिटेड हैं और उनको इस समय पे यूक्रेन के रिफ्यूजीज को पनाह देनी पड़ रही है, तो अफगानिस्तान के रिफ्यूजीज को फर्दर वो एंटरटेन करेंगे, इसके चांसेस इस समय पे बहुत कम हो जाते हैं। तो ओवरऑल इस रशिया यूक्रेन वॉर के चलते कहीं ना कहीं अफगानिस्तान के ऊपर से ध्यान चला गया है और चूंकि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बहुत हद तक प्रो रशिया नजर आ रहे हैं, तो आगे आने वाले समय में पाकिस्तान वेस्टर्न कंट्रीज को कन्विंस कर पाएगा अफगानिस्तान में तालिबान को रिकॉग्निशन देने के लिए, इसके चांसेस भी यहां पे बहुत कम हो गए हैं। और तालिबान यहां पे जीता किसकी वजह से, तो ऐसा बताया जा रहा है इंटर सर्विस इंटेलिजेंस, जो कि इंटेलिजेंस एजेंसी है पाकिस्तान की, ये मेनली रिस्पॉन्सिबल है तालिबान की विक्ट्री के लिए। और हमको पिछले साल देखने को मिला भी कि सितंबर में पाकिस्तान के intelligence chief lieutenant general Faiz Hameed गए थे काबुल, वहां पे गवर्नमेंट फॉर्मेशन के लिए। मुल्ला अब्दुल घनी बरादार, जो कि बहुत हद तक पाकिस्तान प्रो नजर नहीं आते हैं, इनको हटा के हकानी नेटवर्क के ग्रुप का लीडर तालिबान का हेड बने, इस बात को इंश्योर किया किसने, पाकिस्तान के मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट ने, आईएसआई ने। तो ये सब बातें ओवरऑल यहां पे बताई जा रही हैं। तो पाकिस्तान का इन्वॉल्वमेंट इस रशिया यूक्रेन वॉर का कैसा हो रहा है और उसकी वजह से क्या इंपैक्ट आ रहा है अफगानिस्तान के अंदर तालिबान के रिजीम को, उसके बारे में यहाँ पे कुछ बातचीत की गई। उसके बाद कुछ और प्रॉब्लम्स निकल के आ रही हैं। पाकिस्तान के अंदर तहरीके तालिबान नाम का एक ग्रुप उभर के आ रहा है और ये तहरीके तालिबान नाम का ग्रुप अफगानी तालिबान के लाइंस पे काम कर रहा है, पाकिस्तानी मिलिट्री पे वो अटैक करता है। और ऐसा भी बताया जा रहा है कि इस तहरीके तालिबान को अफगानिस्तान के अंदर से सपोर्ट मिल रहा है। उसके बाद इस्लामिक स्टेट खुरासन, जिसने अपना बेस बना रखा है अफगानिस्तान के अंदर, इसने रिसेंटली खैबर पख्तूनख्वा के पेशावर में एक बॉम्ब ब्लास्ट कराया शिया मॉस्क के ऊपर। तो कहीं ना कहीं टेररिज्म की प्रॉब्लम भी अफगानिस्तान से ओरिजिनेट हो रही है और पाकिस्तान को इस समय पे अफेक्ट कर रही है। तो let's see Pakistan का स्टांस यहां आगे आने वाले समय में क्या रहता है। ओवरऑल पाकिस्तान चाहता है कि अफगानिस्तान के अंदर वो टेरर नेटवर्क्स ऑपरेट करें जो कि एंटी इंडिया एक्शंस करें, लेकिन जब आप टेररिज्म जैसी चीज को पनाह देते हो वो सबसे पहले आपको काटता है। सांप को आप पनाह दोगे घर के अंदर ये सोच के कि मैं किसी और को कटका लूंगा, वो आप ही को काट लेगा, और यही यहां पे हो रहा है पाकिस्तान के साथ। तो ये चीज हमने देखी यहां पे।
तीन आर्टिकल्स डिस्कस कर लिए, चौथे आर्टिकल को चलते हैं। Bharatanatyam in Indian diplomacy, India's stand in United Nations on the Ukraine war is an apt moment to reflect on the much needed Dikshit principle. यहाँ पे बात हो रही है लेट ज्योतिंद्र नाथ दीक्षित की। मणि दीक्षित भी बोला जाता है इनको दोस्तों के लिए, मतलब दोस्तों के लिए मणि दीक्षित थे, नाम था इनका ज्योतिंद्र नाथ दीक्षित। फॉरेन सेक्रेटरी थे इंडिया के, 1 दिसंबर 1991 को फॉरेन सेक्रेटरी बने, 26 महीने, 2 साल से ज्यादा फॉरेन सेक्रेटरी रहे। 31 जनवरी 1994 को अट्ठावन, 58 इयर्स की उम्र पे ये रिटायर कर गए। उस समय पे 58 रिटायरमेंट एज हुआ करती थी। अब ये जो समय था इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में बहुत इंपॉर्टेंट समय हुआ करता था। 25 दिसंबर 1991 को सोवियत यूनियन के जनरल सेक्रेटरी मिखाइल गोर्बाचेव साहब ने रिजाइन कर दिया। अगले आप देखोगे कि यूएसएसआर, अगले ही दिन यूएसएसआर का जो फ्लैग है उसको लोअर किया गया क्रेमलिन के ऊपर, चूँकि यूएसएसआर फॉर्मली डिसॉल्व हो रहा था। आज की डेट में आप क्रेमलिन जाओगे, एक समय पर वहाँ पे यूएसएसआर का झंडा फहराता था। और अब ये जो यूएसएसआर था ये 15 रिपब्लिक्स में टूट चुका था। 15 अलग अलग countries, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Uzbekistan, Ukraine, पता नहीं जाने कितनी अलग कंट्रीज निकल गई थी यूएसएसआर के अंदर। रशिया तब भी दुनिया की सबसे बड़ी कंट्री थी, 10% लैंड इलाका रशिया के पास था, बट यूएसएसआर की बात ही अलग थी। यूएसएसआर का एक्सटेंट ही बहुत बड़ा था। ठीक है भाई, नई कंट्रीज बन गई थी सेंट्रल एशिया में, साउथ कॉकेसस में, सेंट्रल यूरोप में। अब ओवरऑल इंडिया को इन सारी कंट्रीज के साथ रिश्ते बनाने थे। इन सारी कंट्रीज के साथ रिश्ते बनाने हैं तो आपको नई नई एम्बेसीज बनानी पड़ेंगी, नए तरीके से अपने फॉरेन पॉलिसी को इवॉल्व करना पड़ेगा और रशिया मॉस्को के साथ भी अपने रिश्ते अच्छे करने पड़ेंगे। जनवरी उन्नीस सौ बानवे में मिस्टर दीक्षित के अंदर ही इंडिया ने इसराइल के साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन स्थापित किए और इससे एक ऐसे आप कह लो इवेंट की शुरुआत हुई कि भैया 30 साल तक इंडिया रशिया, इंडिया इसराइल के रिश्ते बहुत अच्छे होने वाले थे। आप देख सकते हो कि उन्नीस सौ बानवे में जो इंडिया रशिया के, इंडिया इसराइल के, सॉरी, इंडिया इसराइल के ऑफिशियल रिश्ते शुरू हुए, वो अगले तीन डेकेड्स तक इंडिया इसराइल दोनों को फायदा देंगे। थर्टी फर्स्ट जनवरी 1992 में प्राइम मिनिस्टर पीवी नरसिम्हा राव मिले in the first ever meeting of UNSC. United Nation Security Council का मेंबर था, नॉन परमानेंट मेंबर इंडिया उन्नीस सौ इक्यानवे उन्नीस सौ बानवे में। उस समय पे पीवी नरसिम्हा राव जी ने मीटिंग में पार्टिसिपेट किया जिसको हेड कर रहे थे British prime minister John Major. उसके बाद हमारे प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव जी किसके साथ मिले? तो US president George W Bush के साथ मिले। यहाँ पे इंडिया यूएस ओवरऑल रिश्तों को रीऑर्गेनाइज करने की कोशिश कर रहे थे। यूएस को भी समझ में आ रहा था कि इंडिया के साथ रिश्ते अच्छे करने पड़ेंगे, पाकिस्तान के साथ एक लिमिट से ज्यादा इन्वॉल्व होकर फायदा होने वाला यहाँ पे नहीं है। तो यूएस यहाँ पे बायलेटरली इंडिया के साथ एंगेज कर रहा था। चूँकि कोल्ड वॉर खत्म हो चुका था 1991 में, यूएसएसआर टूट चुका था, तो यूएसए डोमिनेंट पोजीशन में था, तो इंडिया के साथ बायलेटरली एंगेज करने में इंटरेस्टेड था। और इसलिए देखोगे कि दो महीने बाद जब पीवी नरसिम्हा राव मिले आपका जनवरी उन्नीस सौ बानवे में जॉर्ज डब्ल्यू बुश से, तो उसके बाद दो महीने बाद मिस्टर दीक्षित गए वॉशिंगटन और वहाँ पे वॉशिंगटन में जाके एक बातचीत शुरू हुई और वो बातचीत फाइनली कल्मिनेट करेगी 2008 में in India US civil nuclear cooperation. India US civil nuclear cooperation था क्या? ये एक ऐसा एग्रीमेंट था जिसके चलते यूएस की न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करके हम इंडिया के अंदर न्यूक्लियर पावर प्लांट बना लें। लेकिन इंडिया ओवरऑल इस पूरी की पूरी मीटिंग में काफी लेट हो गया। देखिए 1990s में ही अगर India US civil nuclear agreement हो जाता तो हम लोग शायद न्यूक्लियर रिएक्टर्स 21वीं शताब्दी में घुसने से पहले ही इंडिया के अंदर स्थापित कर लेते। आज की डेट में हम इंडिया के अंदर न्यूक्लियर रिएक्टर लगा रहे हैं, लेकिन न्यूक्लियर रिएक्टर के प्रति जो लोगों का लगाव है वो खत्म हो चुका है। लोग अब सोलर एनर्जी ज्यादा पसंद करते हैं, लोग अब विंड एनर्जी ज्यादा पसंद करते हैं, क्योंकि सोलर एनर्जी विंड एनर्जी सस्ती भी हो रही है और ओवरऑल उसमें एनवायरमेंटल डैमेज भी इतना नहीं है, कल की डेट में रेडिएशन लीक का डर नहीं है। आज की डेट में जब न्यूक्लियर पावर प्लांट कहीं पे लगेगा ना, आदमी डर जाएगा कि यार ये क्या बवाल आ रहा है, कल की डेट में रेडिएशन लीकेज हो गया तो हम क्या करेंगे। फ्यूकुशिमा डिजास्टर जापान का सबको याद है। बहरहाल यहाँ पे मैं गलत तरफ चला गया। ज्योतिंद्र नाथ दीक्षित साहब के आप कह लो अचीवमेंट्स की यहाँ पे बात की जा रही है। तो जो बातचीत उन्नीस सौ बानवे में ज्योतिंद्र नाथ दीक्षित साहब ने शुरू की, 2008 में finally India US civil nuclear cooperation के एग्रीमेंट में यहाँ पे साइन हुई। फिर एशियान का समिट हुआ 27 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को। यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर राव जी की, मतलब पीवी नरसिम्हा राव जी की लुक ईस्ट पॉलिसी थी, इससे इंडिया और एशियान के रिश्ते बहुत अच्छे हुए। 1995 तक आते आते एशियान के साथ हमने फुल डायलॉग पार्टनरशिप कर ली। 1996 में इंडिया ने security dialogue platform Asian regional forum को ज्वाइन कर लिया। 2002 में इंडिया एशियान समिट हुआ और इंडिया एशियान के रिश्ते और स्ट्रांग होते गए। फिर मिस्टर ज्योतिंद्रनाथ राव चाइना गए सितंबर 1993 में, वहाँ पे भी कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स के ऊपर बातचीत हुई और एक बहुत इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट साइन किया गया जिसका नाम था agreement on the maintenance of peace and tranquillity along the line of actual control. इस एग्रीमेंट को ऑलमोस्ट 18-19 साल तक चाइना ने मांगा और 2020 में इस एग्रीमेंट को वॉयलेट कर दिया एलएसी पे इनकर्जन्स करके। ये एग्रीमेंट भी 1993 में मिस्टर ज्योतिंद्रनाथ दीक्षित के समय पे साइन हुआ था। फिर इस समय पे इंडिया ने और भी बहुत से एंगेजमेंट शुरू हुए, जैसे इंडिया ताइवान के बीच में इकोनॉमिक कल्चर सेंटर शुरू हुए। ताइवान ने अपना पहला ऑफिस खोला मुंबई में उन्नीस सौ बानवे में, फिर दिल्ली में ऑफिस खोला ताइवान का, फिर इंडिया तैपई कल्चरल ऑफिस खोला, association office, India Taipei association office खोला ताइवान में 1995 में इंडिया ने खोला। तो कुल मिला के यहाँ पे राकेश सूद साहब किसकी बात कर रहे हैं? ज्योतिंद्र नाथ दीक्षित के जो अचीवमेंट्स थे जब वो फॉरेन सेक्रेटरी थे, उन अचीवमेंट्स की बात हो रही है। और उस समय पे राकेश सूद साहब को ज्योतिंद्र नाथ दीक्षित जी के नीचे एक जूनियर पार्टनर की तरह काम करने का मौका मिला। तो ऑब्वियस सी बात है राकेश सूद साहब पूरी तरीके से जानते होंगे कि ज्योतिंद्र नाथ दीक्षित जी की क्या अप्रोच रही होगी, वो किस प्रकार से काम कर रहे होंगे। और ओवरऑल इस समय पे ज्योतिंद्र नाथ दीक्षित जी की एक बात को पॉइंट आउट कर रहे हैं राकेश सूद साहब। क्या बात?
कि ज्योतिर्नाथ दीक्षित साहब ये बोलते थे कि Indian Diplomacy में sometimes you need to do a bit of Bharatanatyam. Bharatanatyam क्या होता है कि आप अलग अलग ड्रेसेस पहन के अलग अलग फॉर्म्स में आप लोगों के सामने और अपने आप को एक्सप्रेस करो। इनफैक्ट हर कंट्री की डिप्लोमेसी में यही होता है। इंडिया की डिप्लोमेसी की क्यों बात करो कि भाई अपनी जरूरतों के हिसाब से, रिक्वायरमेंट के हिसाब से अलग-अलग कंट्रीज के साथ हमें एंगेज करना है अलग-अलग इश्यूज के ऊपर, और उन अलग-अलग इश्यूज के ऊपर एंगेज करने के लिए हमें जो अपने परसेप्शंस हैं, जो अपना आउटसाइड कह लीजिए डिस्प्ले है, पोर्ट्रेयल है, उसको भी बदलना पड़ेगा। ठीक है, अब इस रिस्पेक्ट में इंडिया का यहाँ पे जो स्टांस रहा है यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट को लेके, इसके ऊपर भी सवाल उठा रहे हैं राकेश सूद साहब। राकेश सूद साहब ये बोल रहे हैं कि एब्सटेन करके भले ही भारत सरकार ये बोल रही है कि हम अपने कोर इंटरेस्ट को बचा रहे हैं, हम बहुत ज्यादा प्रो वेस्ट नजर नहीं आ रहे हैं, तो वेस्ट भी मतलब ज्यादा नाराज नहीं हो रहा है कि हम बहुत ज्यादा प्रो रशिया नजर नहीं आ रहे हैं। कुल मिला के हम एक बीच का स्टेप लेके रशिया के भी दुश्मन नहीं बन रहे हैं, वेस्ट के दुश्मन भी नहीं बन रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये चीज हमारी हेल्पलेस को दिखाता है। भले ही चाइना यहाँ पे प्रो वेस्ट नहीं रहा है, प्रो रशिया भी नहीं रहा है, लेकिन चाइना ने ओपनली ये बोला है कि नाटो गलत कर रहा है, नाटो रशिया के सिक्योरिटी इंटरेस्ट को वायलेट कर रहा है। कहीं ना कहीं एक प्रो रशियन टिल्ट दिखाया है चाइना ने, लेकिन हम एज अ कंट्री ऐसा नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि हम उसके लिए ऑटोनॉमस नहीं है। हम अभी भी बहुत हद तक वेस्टर्न कंट्रीज के ऊपर डिफेंस रिक्वायरमेंट्स के लिए डिपेंडेंट हैं, टेक्नोलॉजी के लिए डिपेंडेंट है, and same goes for Russia. तो इस डिपेंडेंसी के चलते हम प्रॉपर भरतनाट्यम यहाँ पे नहीं कर पा रहे हैं। हम बस एक साइड ऑन लुकर की तरह नजर आ रहे हैं, जो कि साइड में एक पर्टिकुलर प्लेयर खड़ा हो गया और वो बस देख रहा है कि एक कॉन्फ्लिक्ट चल रही है, ज्यादा कुछ कर नहीं रहा है। तो ये कहीं ना कहीं इंडिया की इंटरनेशनल इमेज को हर्ट करता है, इंडिया की सॉफ्ट पावर और हार्ड पावर दोनों को हर्ट करता है, ऐसा यहाँ पे बोल रहे हैं राकेश सूद साहब। मतलब मिस्टर ज्योतिंद्र नाथ दीक्षित जी का भरतनाट्यम यहाँ पे नहीं चल रहा है, यहाँ पे बस हम एक साइड लॉन लुकर की तरह काम कर रहे हैं, जो कि साइड में खड़ा है और बस चीजों को होता हुआ देख रहा है। ठीक है भाई, ये यहाँ पे बताया गया। फिर अगले आर्टिकल चलते हैं, misfiring and its trail of poor strategic stability. क्या बताया जा रहा भाई यहाँ पे, इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो भाई इंडियन मिसाइल की एक्सीडेंटल फायरिंग हो गई पाकिस्तान के अंदर कब? 9 मार्च को, ये तो आपको पता ही है। दो न्यूक्लियर एडवर्सरीज के लिए ये जो पर्टिकुलर इवेंट था ये काफी डेंजरस बन सकता था। दोनों ही कंट्रीज न्यूक्लियर पावर्ड कंट्रीज हैं, इस प्रकार के इवेंट्स प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। एक सवाल उठता है on the standards of storage, maintenance, handling and engineering of high technology weapon system in India. Crisis management, obvious सी बात है इंडिया पाकिस्तान के अंदर कम है। डीप मिसट्रस्ट है इंडिया के सिस्टम में भी पाकिस्तान के प्रति, और पाकिस्तान के सिस्टम में तो इंडिया के प्रति बहुत ज्यादा मिसट्रस्ट है, क्योंकि पाकिस्तान कंट्री ही इंडिया से टूट के अलग बनी है। तो वो थोड़ा भी अगर प्रो इंडिया बनाएँगे तो उनका इंडिपेंडेंट होने का जो पूरा का पूरा बेसिक प्रीमाइस है वही हर्ट हो जाएगा। तो दोनों ही कंट्रीज में डीप मिसट्रस्ट है। अब इस मिसट्रस्ट के बीच में ओवरऑल अगर इस प्रकार का मिसाइल फायरिंग एक्सीडेंट हो जाता है तो इससे चीजें बिगड़ सकती हैं। पाकिस्तानी जो रिस्पॉन्स था वो थोड़ा ठीक था। पाकिस्तान आर्मी ने स्टेटमेंट इशू किया 11 मार्च को कि जो मिसाइल आई थी इंडिया की तरफ से उसमें कोई न्यूक्लियर वॉरहेड नहीं था, ठीक है ना।
पाकिस्तान ने ये इल्ज़ाम नहीं लगाया कि इंटेंशनली इंडिया ने ऐसा किया है। हालाँकि पाकिस्तान ने ओपनली बोला कि जॉइंट प्रोब होनी चाहिए, हमें इस जॉइंट प्रोब में मौका मिलना चाहिए। इंडियन अथॉरिटीज ने भी चीजों को छुपाया नहीं, सामने से आया और बोला कि भाई देखिए मिसाइल डाइवर्ज कर गई है, इसके ऊपर हमने इंक्वायरी कॉन्स्टिट्यूट कर दी है। हालाँकि पाकिस्तान जो डिमांड कर रहा है कि जॉइंट प्रोब कराओ, वो नहीं हो सकती। एक रिवर्स इंजीनियरिंग की भी बात आ रही है कि भाई ये जो मिसाइल ब्रह्मोस मिसाइल जो कि क्रूज मिसाइल पाकिस्तान की टेरिटरी के अंदर जाके गिरी है, तो क्या इस मिसाइल टूटी हुई डैमेज्ड मिसाइल के अंदर के पुर्जों को देख के ब्रह्मोस जैसा वर्जन पाकिस्तान बना सकता है अपने आप पे? इसकी भी ऊपर बातचीत होनी शुरू हो गई उधर। बहरहाल वो यहाँ पे टॉपिक नहीं, टॉपिक यहाँ पे ये है कि इस प्रकार के जब इवेंट्स हो जाते हैं तो ओवरऑल जो डैमेज है, ओवरऑल जो रिश्तों का डैमेज है, इसको कैसे काउंटर किया जा सकता है। ये जो मिस फायरिंग एपिसोड हुआ है, पहली बात तो दोनों तरफ के हाई कमिश्नर्स एम्बेसडर्स है नहीं, ठीक है ना, चार्ज डी अफेयर्स के हिसाब से यहाँ पे काम चल रहा है। Expert level talks on nuclear confidence building measures ये यहाँ पे ओवरऑल हो नहीं रही इंडिया पाकिस्तान के बीच में। इंडिया पाकिस्तान के रिश्ते बहुत खराब हैं, किसी प्रकार से सीज फायर हो गया था पिछले साल, वो भी कब टूट जाए हमें पता नहीं। तो ओवरऑल अगर ये जो मिसाइल फायरिंग इंसिडेंट था, अगर ये किसी दूसरे गलत समय पे हो जाता, मान लो बालाकोट एयर स्ट्राइक के समय पे, या फिर यूपी का जब इलेक्शन चल रहा था उस समय पे पाकिस्तान रिटेलिएट कर देता है इस पाकिस्तान इस मिसाइल फायरिंग के चलते, तो ऐसे समय पे हालात इंडिया पाकिस्तान के बीच में बिगड़ सकते थे, एक बड़ी क्राइसिस यहाँ पे उठ सकती थी। ठीक है, तो बहुत सारे सीवियर ब्रोकन एरोज हैं जब न्यूक्लियर वेपन्स की बात होती है, न्यूक्लियर पावर के एक दूसरे के बैकयार्ड में रहने की बात होती है, तो कभी-कभी इस प्रकार के जो इवेंट्स हैं वो एक अगली टर्न ले लेते हैं। यहाँ पे जो मिसाइल गई है इंडिया की तरफ से, मोस्ट प्रॉब्ली उसे ब्रह्मोस मिसाइल बताया जा रहा है, जो कि एक न्यूक्लियर कैपेबल क्रूज मिसाइल है। अब यहाँ पे एक चीज आपके दिमाग में आएगी कि क्या भाई ऐसा कोई एग्रीमेंट नहीं है इंडिया पाकिस्तान के बीच में जिसमें दोनों कंट्रीज एक दूसरे को बता दें कि हाँ भाई हम इस पर्टिकुलर मिसाइल की टेस्टिंग कर रहे हैं, पहले ही बता दिया जाए तो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर और ज्यादा हो पाए। तो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में एक एग्रीमेंट है, pre notification of flight testing of ballistic missiles agreement, ये अक्टूबर 2005 में साइन हुआ था। तो अगर बैलिस्टिक मिसाइल्स पाकिस्तान टेस्ट करेगा तो इंडिया को बता देगा, इंडिया अपनी जमीन पे टेस्ट करेगा तो पाकिस्तान को बता देगा। लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि pre notification of flight testing of ballistic missile agreement में क्रूज मिसाइल्स कवर्ड नहीं है, और ये जो ब्रह्मोस मिसाइल हमने फायर की थी जो कि डाइवर्स करके पाकिस्तान में चली गई, ये क्रूज मिसाइल थी। तो इस 2005 के एग्रीमेंट के हिसाब से इंडिया को पाकिस्तान को बताना जरूरी नहीं था, इसलिए इंडिया ने पाकिस्तान को नहीं बताया। तो यहाँ पे ऑथर ये बोल रहा है कि इंपॉर्टेंट ये है कि जब भी इस प्रकार की मिसाइल की टेस्टिंग हो तो क्रूज मिसाइल्स और जितनी भी दूसरी प्रकार की मिसाइल्स यहाँ पे टेस्ट की जा रही हैं, इनकी टेस्टिंग की एडवांस इंफॉर्मेशन पहले ही दूसरी कंट्री को दे दी जाए, ताकि अगर कोई अनवांटेड एक्सीडेंट हो जाता है तब आप कह लो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स को जल्दी डिप्लॉय किया जाए, सिचुएशन गलत डायरेक्शन में ना जाए।
प्लस यहाँ पे हैप्पीमैन जैकब साहब बोल रहे हैं कि समय समय पे कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स और जो एक्सरसाइजेस होती हैं इंडिया पाकिस्तान के बीच में ये होती रहनी चाहिए। इस प्रकार की exercise cold war drivers USA और यूएसएसआर के बीच में होती रहती थी, बट इंडिया पाकिस्तान के बीच में नहीं हो रही है। रीजनल स्ट्रेटेजिक स्टेबिलिटी के लिए ये एक्सरसाइजेस करनी जरूरी है। यहाँ पे एक मैकेनिज्म की बात कर रहे हैं ऑथर, इस मैकेनिज्म का नाम है NRRC, nuclear risk reduction centres. ये जो न्यूक्लियर रिस्क रिडक्शन सेंटर्स थे ये यूएसए ने स्टैब्लिश किए थे और सोवियत यूनियन ने स्टैब्लिश किए थे कोल्ड वॉर के समय पे। इस प्रकार का कोई भी मैकेनिज्म इंडिया पाकिस्तान ने इस समय पे स्टैब्लिश नहीं किया। यहाँ पे ऑथर एग्जांपल दे रहा है परमानेंट इंडस कमीशन की। इंडस वाटर ट्रीटी के अंदर परमानेंट इंडस कमीशन बनाया गया और पानी से रिलेटेड बहुत सारी प्रॉब्लम्स को इंडिया पाकिस्तान ने मिलकर रिजॉल्व किया है। तो उसी प्रकार से न्यूक्लियर रिस्क रिडक्शन सेंटर्स को बना के इंडिया पाकिस्तान समय समय पे न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी पे एक दूसरे के साथ इंगेज करके कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स को इंप्लीमेंट कर सकते हैं और चीजों को सही समय पे सॉर्ट आउट कर सकते हैं। Plus directorate general of military operations जो इंडिया के थे, अगर मिसाइल मिसफायर हो गई थी तो हॉटलाइन का इस्तेमाल करके इंडिया पाकिस्तान के बीच में बातचीत करके पहले इंडिया पाकिस्तान को बता सकता था कि भाई इस प्रकार की कोई मिसाइल लॉन्च हुई है, बट ऐसा नहीं हुआ, तो इसका मतलब क्या यह है कि हॉटलाइन नहीं चल रही है, तो ये भी गलत बात है। हैप्पीमैन जैकब साहब बेसिकली यहाँ पे प्रॉपर लाइंस ऑफ कम्युनिकेशन को खोलने की कोशिश कर रहे हैं इंडिया पाकिस्तान के बीच में, ताकि कोई एडवर्स चीज हो जाए तो बातचीत के थ्रू उसे सॉर्ट आउट किया जा सके, उसको बहुत ज्यादा बड़ा ना बनने दिया जाए। तो ये व्यू पॉइंट है यहाँ पे हैप्पीमैन जैकब साहब का, अच्छा व्यू पॉइंट है, बट जो प्रेजेंट हालात चल रहे हैं इंडिया पाकिस्तान के उसमें ये व्यू पॉइंट इंप्लीमेंट हो पाएगा, इसके ऊपर एक संदेह है, क्योंकि बहुत डीप मिसट्रस्ट है दोनों ही कंट्रीज को एक दूसरे के ऊपर। तो यहाँ पे हम अपने डिस्कशन को खत्म करते हैं। Thank you for watching friends. ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ लेक्चर को शेयर करना, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। I hope आपको काफी कुछ यहाँ पे सीखने को मिला होगा। Great day, good bye.